नमस्कार, आप देख रहे हैं VINDHYA TIMES और मैं हूं आपके साथ अभिलाष। VINDHYA TIMES की खबर का एक बार फिर सीधी जिले में असर देखने को मिला है। आपको बता दें, जिसके बाद चार लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया है। पूरा मामला आपको बता दें, सीधी में कुछ महीनों पहले ही VINDHYA TIMES द्वारा आरटीआई कार्यकर्ता अटल मिश्रा के साथ उद्योग विभाग से शासकीय नियमों को ताक पर रखकर फर्जी लोन लेने के मामले का खुलासा किया गया था। मिलने वाली योजना का दुरुपयोग करने के मामले को लेकर यूबीआई के तत्कालीन शाखा प्रबंधक सहित चार पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया है। बताया गया कि Union Bank of India DP complex मुख्य शाखा सीधी से हितग्राही अनिल भूतिया, पिता यजलाल भूतिया और अनिल इंटरप्राइजेस पूजा पार्क दुकान नंबर 26 सीधी निवासी सीधी खुर्द वार्ड 24 द्वारा कई बार शासकीय अनुदान वाली योजना का लाभ तथा अनुदान राशि संपूर्ण तथ्यों को छिपाते हुए गलत एवं झूठे दस्तावेज की सहायता से ऋण प्राप्त किया गया है। अनिल भूर्तिया द्वारा वर्ष 2013-14 में युवा स्वरोजगार योजना के अंतर्गत राशि रुपए पाँच लाख अड़तीस हजार बैटरी कार्य हेतु लिया गया था। भूर्तिया द्वारा वर्ष 2014-15 में पीएमईजीपी योजना के अंतर्गत बैटरी निर्माण हेतु मैन्युफैक्चरिंग इकाई के लिए शासन से बाईस लाख साठ हजार का ऋण प्राप्त किया गया एवं अनुदान राशि पाँच लाख बासठ हजार रुपये भी प्राप्त किया गया। अनिल अनिल भूर्तिया द्वारा वर्ष 2018-19 में मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के अंतर्गत परिवहन ऋण आठ लाख पचास हजार रुपये लिया गया और साथ ही आपको बता दें जिसकी अनुदान राशि दो लाख रुपए भी प्राप्त किया गया, जबकि नियमानुसार हितग्राही केवल एक ही बार किसी अनुदान वाली योजना का लाभ ले सकता है। अब अनिल भूर्तिया पूर्व से ही एक उद्यमी होकर अनिल इंटरप्राइजेज नामक दुकान का संचालन करते हैं तथा आयकर दाता भी हैं। अनिल भूर्तिया ने ऋण प्राप्त करने के लिए जो दस्तावेज दिए हैं पूर्ण रूप से अनुचित है, जिनके शपथ पत्र, किरायानामा, बिल इत्यादि भी शामिल हैं। अनिल भूर्तिया द्वारा किसी प्रकार की इकाई की स्थापना किए बिना उक्त ऋण में अनुदान का उपयोग स्वयं के निजी कार्यों में किया गया है, जो कि शासन के नियमों के पूर्णतः विपरीत है। उक्त दुकान का सत्यापन तत्कालीन यूबीआई शाखा प्रबंधक संजीव कुमार, सम्राट घोष एवं ग्रामीण विकास अधिकारी महेश जोगदंड द्वारा किया गया था। अनिल भूर्तिया द्वारा 2018 में जिला संचालनालय हथकरघा विभाग में जो ऋण प्राप्त करने हेतु शपथ पत्र दिया गया था, जिसमें उसके द्वारा लिखा गया है कि उसके द्वारा इसके पहले शासकीय योजनाओं के तहत ऋण प्राप्त नहीं किया गया है, जबकि इसके द्वारा शासकीय योजनाओं के तहत जिला व्यापार एवं उद्योग केंद्र सीधी से शासकीय योजनाओं के तहत सन 2013-14 एवं 14-15 में कई बार ऋण प्राप्त किया गया था। कोतवाली पुलिस द्वारा अनिल भूर्तिया, यूबीआई शाखा प्रबंधक संजीव कुमार, सम्राट घोष एवं ग्रामीण विकास अधिकारी महेश जोगदंड के खिलाफ 420, 400, 467, 468, 471, 34 के तहत मामला दर्ज किया गया है। बता दें कि पूरे मामले की विवेचना सब इंस्पेक्टर तरुण कुमार बेड़िया कर, बेड़िया कर रहे थे, जिसके बाद दोषी पाए जाने पर आरोपियों के खिलाफ मामला पंजीबद्ध किया गया है।